पाकिस्तान से आये तक्रिबन दस महीने होने वाले हैं लेकिन उसके पाकिस्तानी पती ने उसके मुश्किल जरूर बढ़ा दी है। खबर है कि उसने भारत में एक वक्कील कर लिया है अपने बच्चों की कसरडी के लिए वो कानूनी लड़ाई भी लड़ रहा है। ग्रेटर नोईडा की रभुपूरा में सीमा हैदर सचिन मीना के परिवार के साथ राजिक कुशिस से रहने का दावा करती है। सीमा के साथ उनके चार बच्चे भी रहती हैं। लेकिन अब इन ही बच्चों को लेकर उनके पाकिस्तानी पती गुलाम हैदर ने बड़ा पेश पसा दिया है। पिशले दिनों एक इंचबी को दरान दोनों की तीकी बहस भी देखने को मिली थी। इसमें गुलाम हैदर ने अपने बच्चों की कस्टटी को लेकर बात कहीं थी। पानिपत के वकील मोमिल मलिकनी यूपी पुलिस से एफ़ायार की कॉपी देने सवेट इस केस से जुड़े दूसरे दस्तावेश की मांग की थी। का जाराय की वकील ने एक एप्लिकेशन स्थानी मेडिस्टेस्ट को दी थी। कोट ने जाच अधिकारी को आदेश देते हुए 26 फरवरी तक कोट में जवाब दाखिल करने का समय दिया था। साथ ही यार्चिका में कहा गया था जिस वक्त सीमा हैदर को गिरफतार किया गया था। उस वक्त उनके चारों बच्चों की उम्र 3, 4, 5 और 6 साल थी। पुलिस ने सभी को कस्टडी में रखा लेकिन इसकी सूचना इनके असली पती गुलाम हैदर को नहीं दी गई। गुलाम हैदर ने सीमा के साथ सचिन को भी दोशी बताया है। उसका कहना है कि सीमा से बरामच सभी दस्तावेजों में उसके पती का नाम गुलाम हैदर लिखा हुआ है। और इस तरह से वो उसकी कानूनी तौर पर पत्नी है। दोनों की बीच तलाग भी नहीं हुआ है। गुलाम के वकील मोमिल का कहना है कि सीमा उनकी चार बच्चों और सचिन को हर्याडा के वल्लबगड से गिरफतार क्या क्या था। बाद में FIR ग्रेचा नोड़ा के रविपुरा थाने में दर्ज की गई थी। इस मामले की कानूनी प्रक्रिया वल्लबगड में ही बनती है। मुकादमा भी यहीं दर्ज होना चाहिए था। गुलाम हैदर का कहना है कि भारत की अदालत से उनको इंसाब की उमीद है। और जल्दी ही उनके बच्चे उनसे मिलें के। मुए सीमा का कहना है कि अगर उन्हें पाकिस्तान भेचा चाता है, तो उनकी और उनके बच्चों के जान को खत्रा है। पाकिस्तान के कराची में रहने वाली सीमा हेदर बीते साल 13 माई को नेपाल के रास्ते अपने चार बच्चों के साथ अवैध रुप से भारत में दाखिल हो गई थी। सीमा नोईडा के रहने वाले सचन से ऑनलाइन गेम के दोरान संपर्क में आई थी। बाद में दोनों बात में रहने का फैसला कर लिया। दोनों नेपाल के रास्ते भारत आ गए तब से सीमा सचन के परिवार के साथ ही रह रही है। वही सीमा का ये भी कहना है कि गुलाम को कुछ लोग भढ़का रही है। साथ रहते हुए गुलाम ने कभी बच्चों की चुंता नहीं की। लेकिन अब मुँ प्यार दिखा रहा है। जाहर है अब गुलाम हैदर मामले को अदालत की चौकट पर ले गया है। जिससे सीमा हैदर और सचन की लव स्टोरी पर नया मोड आ गया है। अब सवाल है कि क्या बच्चे सीमा के पास ही रहेंगे या फिर कस्टनी गुलाम हैदर को मिले की। यूर रिपोर्ट न्यूस 18